नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। जम्मू-कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री गुलाम नबी आजाद ने रविवार अक्टूबर को खुद को उपराज्यपाल बनाने जाने की अफवाहों को खारिज कर दिया। कुछ खबरों में कहा जा रहा था कि गुलाम नबी को जम्मू-कश्मीर का लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया जाने वाला है। आजाद ने कहा, मुझे जम्मू-कश्मीर का उपराज्यपाल बनने में कोई दिलचस्पी नहीं है, न ही मुझे काम की तलाश है। मैं कश्मीर के लोगों की सेवा करना चाहता हूं। आजाद अपनी डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी के स्थापना दिवस पर एक रैली को संबोधित कर रहे थे। आजाद ने कहा कि मैं लोगों से अनुरोध करूंगा कि वे अफवाह फैलाने वालों पर भरोसा न करें जो अति उत्साह में काम कर रहे हैं। जब मैं 2005 में मुख्यमंत्री बनकर यहां आया था तो मैंने लोगों की सेवा करने के लिए दो बेशकीमती केंद्रीय मंत्रालयों को छोड़ दिया था और आज भी ऐसा नहीं है कि मेरे पास काम नहीं था। कुछ लोग ये बताना चाह रहे हैं कि मैं पुनर्वास की तलाश में जम्मू आया हूं। उन्होंने जम्मू लौटने पर हो रही आलोचना पर कहा कि वे भाजपा के कहने पर जम्मू-कश्मीर की राजनीति में लौटे हैं। आजाद ने कहा कि बेरोजगारी और मुद्रास्फीति जम्मू-कश्मीर की दो मुख्य समस्याएं हैं, जिनका समाधान वो टूरिज्म को बढ़ावा देकर करना चाहते हैं। महंगाई बढ़ रही है। यह सच है कि मुद्रास्फीति केवल भारत के लिए नहीं है, यूरोप में मुद्रास्फीति सबसे ज़्यादा है, लेकिन उनके पास इससे निपटने के अन्य साधन भी हैं। हम एक गरीब राज्य हैं। उन्होंने कहा, बेरोजगारी बढ़ रही है, कोई नौकरियां नहीं हैं, सरकार वैकेंसी ला रही है लेकिन इंटरव्यू नहीं हो रहे हैं। पढ़े लिखे लोगों के पास कोई नौकरी नहीं है और उनके माता-पिता ने उनकी शिक्षा पर अपनी सेविंग्स खर्च कर दी है। गुलाम नबी ने यह भी कहा कि मुख्यमंत्री के रूप में मेरी योजना जम्मू-कश्मीर के हर जिले में 10 से 12 टूरिज्म स्पॉट बनाने और लोगों को होम स्टे शुरू करने के लिए लोन दिलाने की योजना थी, जिससे उन्हें रोजगार मिल सके।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।